सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SBI share के बारे में। अब इस stock में आज के दिन में हमें साढ़े तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिल गई है और ये गिरावट का रीज़न सिंपल है क्योंकि पूरी मार्केट में यहाँ पे करेक्शन देखने को मिल रही है। निफ्टी के अंदर ही ऑलमोस्ट यहाँ पे एक परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। क्या है कि आज के दिन की क्लोजिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाली है क्योंकि यहाँ पे जो इसके लिए नियरेस्ट सपोर्ट जोन था सेवन नाइन्टी एट रुपीज़ का, अगर ये नीचे की तरफ क्लोज कर देता है इसके नीचे की तरफ आज stock, तो फिर हमारे लिए क्या है कि आगे आने वाले कुछ दिन में थोड़ा सा हमें ये stock इसी एरिया के अराउंड घूमता हुआ दिख सकता है। क्या है कि stock में बहुत लंबी कुछ आपको ऐसे नहीं होगा कि बहुत ज़्यादा ही करेक्शन देखने को मिलेगी क्योंकि क्या है कि नीचे सपोर्ट्स काफ़ी काफ़ी सारे हैं हमारे पास। अगर आप देखोगे तो हमारे लिए एक support seven seventy eight rupees का भी है, उसके नीचे अगर देखें तो सेवन थर्टी सेवन का भी हमारे पास सपोर्ट है और उसके और नीचे देखें तो सेवन हंड्रेड सेवनटीन रुपीज़ का भी सपोर्ट है। तो सपोर्ट नीचे काफ़ी सारे हैं अपने पास, तो यहाँ पे डरने की बात नहीं है stock के अंदर। मैंने आपको लेवल बता दिया है कि सेवन सेवेंटी सिक्स रुपीज़ तक ये और फॉल कर सकता है। बाकी आज मार्केट जैसे ही क्लोज होगी उसके बाद मैं stock के ऊपर दोबारा आपको अपडेट दूंगा कि अब इसमें आगे का क्या व्यू बन रहा है, तो उसके लिए बने रहना चैनल पे। तो अभी मैंने आपको इसके लिए फिलहाल के लिए लेवल बता दिया कि आपको देखना है कि आज के दिन में सेवन सेवेंटी सिक्स यहाँ पे ब्रेक होता है या फिर नहीं होता है। ये अगर ब्रेक होता है तो फिर हमें नीचे का मूव थोड़ा और देखने को मिल सकता है stock में। अब नीचे के मूव से मेरा मतलब ये नहीं है कि ये stock काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो जाएगा, बट क्या है कि आपको यहाँ पे माइनर करेक्शन और देखने को मिल सकती है आने वाले कुछ दिनों में। तो आज की क्लोजिंग का वेट करते हैं, क्लोजिंग जिस तरीके से होती है उसी के बाद हम इस stock में फिर आगे डिस्कशन करेंगे कि आगे क्या टारगेट्स निकल के आ रहे हैं। तो इसके ऊपर मैं शाम को आपको दोबारा एक अपडेट दूंगा एसबीआई के ऊपर कि इसमें क्या होने वाला है। सो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और किसी भी और stock को लेकर कोई भी क्वेरी हो तो मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।